दोस्तों अभी हम देखते हैं CSS Text Alignment. दोस्तों अगर हमें कंटेंट को अलाइनमेंट देनी हो हॉरिजॉन्टली, तब हम लोग टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का यूज़ करते हैं। अगर हमें टेक्स्ट को लेफ्ट करना है, राइट करना है या सेंटर करना है या जस्टिफाई करना है, तो उसके लिए हम लोग टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारे पास कंटेंट रहता है, टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी की वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट जो रहती है वो होती है लेफ्ट। तो यहाँ पे अगर मैं अभी आपको इसका आउटपुट दिखाऊँ एच वन टैग का, यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे कंटेंट लिखा हुआ है, तो ये देखें, ये अब हमारे पास C S S text align property जो मैंने लिखा हुआ है एच वन टैग में, ये हमारे पास लेफ्ट है। तो अगर हम लोग टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी ना ना भी दें तब भी हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट जो रहती है टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी की वैल्यू वो रहती है लेफ्ट। तो यहाँ पे मैं स्टाइल डॉट सी एस एस की फाइल के ऊपर आया हूँ, जो कि हमारे पास इंडेक्स डॉट एच टी एम एल की फाइल के साथ कनेक्ट है। तो मैं यहाँ पे एच वन टैग लिखता हूँ और यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का यूज़ कर लेता हूँ, टेक्स्ट हाइफन और उसके बाद अलाइन, उसके बाद कॉलन, उसके बाद आप लोग लेफ्ट देंगे तो हमारे पास ये भी, भी लेफ्ट है। तो अगर आप लोग आप लोगों ने लेफ्ट रखना है तो लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन लेफ्ट, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट ही रहता है। लेकिन अगर मुझे इसे लेफ्ट राइट करना हो तो अब मुझे टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी का यूज़ करना होगा। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ, तो ये हमारे पास राइट हो गया। और उसके बाद यहाँ पे अगर मुझे सेंटर करना हो तो मैं सेंटर भी कर सकता हूँ, तो ये हमारे पास सेंटर हो गया। और उसके अलावा हमारे पास जो लास्ट वैल्यू है वो है जस्टिफाई। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे मैं कुछ कंटेंट को यहाँ पे कॉपी करता हूँ, लॉरम इप्सम। जो हमारे पास जस्टिफाई वैल्यू है वो हमारे पास, अगर हमारे पास कोई पैराग्राफ है उसकी विड्थ, अगर मैं इसको अभी कॉपी करता हूँ तो एग्जांपल को समझाने के लिए बेहतर है मैं इसको कॉपी करूँ और एक डिव टैग क्रिएट करता हूँ और इसको मैं यहाँ पे पी टैग के अंदर, ये कॉपी नहीं हुआ, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसको मैंने इस पैराग्राफ को मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और यहाँ पे मैं आता हूँ डिव टैग, इसको मैं फिक्स विड्थ दे देता हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ 400 पिक्सल, ताकि हम जो भी अप्लाई करें हमें वाज़ेह शो हो जाए। 400 पिक्सल हाइट भी मैं इसकी कर देता हूँ 400 पिक्सल। और उसके अलावा मैं यहाँ पे कर देता हूँ बॉर्डर कलर, मैं कर देता हूँ बॉर्डर टू पिक्सल सॉलिड रेड। अगर मैं भी इसका आउटपुट देखता हूँ तो ये मेरे पास अभी इसका आउटपुट है। अगर मैं इसको जूम करूँ तो ये हमारे पास इसका आउटपुट है। तो दोस्तों अभी अगर आप लोग देख रहे हैं हमारे पास जो इसका जो हमने कंटेंट यहाँ पे पेस्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे ये लाइन ख़त्म हो गई है, तो नेक्स्ट लाइन शुरू हो गई। इसी तरह जो, जो, जो हमारे पास थर्ड लाइन है तो इस दोनों की विड्थ सेम नहीं है। ये जो हमारे पास यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जहाँ से वर्ड ख़त्म हो रहा है तो यहाँ पे इसने स्पेस दे के स्पेस रखा हुआ है और उसको अगले लाइन से अगला वर्ड शुरू कर दिया। तो ये मुझे अगर नहीं चाहिए हो, मैं चाहता हूँ कि जो हमारे पास लेफ़्ट और राइट से मार्जिन है बिल्कुल सेम ही रहे, तो उसके लिए मैं text align justify value use करूँगा। यहाँ पे मैं आऊँगा टेक्स्ट अलाइन जस्टिफाई, तो इसका मैं यूज़ करता हूँ। तो ये देखिए हमारे पास ये कंटेंट की विड्थ और जो हमारे पास मार्जिन है लेफ़्ट से वो सारों का सेम हो गया लेफ़्ट और राइट से। तो इस तरह से हम लोग टेक्स्ट अलाइन जस्टिफाई का यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे पास कंटेंट को स्ट्रेच कर देता है, लेकिन उसका जो विड्थ है, मार्जिन है, वो हमारे पास इक्वल कर देता है। दोस्तों ये हमारे पास टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी थी जिसकी हम लोगों ने फोर वैल्यूज़ देखी, लेफ्ट, राइट, सेंटर और लास्ट में जो हम लोगों ने देखी जस्टिफाई। तो जस्टिफाई अगर हमारे पास पैराग्राफ है उसको हम लोगों ने मार्जिन हम चाहते हैं विड्थ हमारे पास पैराग्राफ की सेम रहे तो उसके लिए हम जस्टिफाई वैल्यू यूज़ कर सकते हैं।